अगर आप रोज़ दाल चावल खा खा के बोर हो गए हैं तो चलिए आज उसी दाल चावल के साथ बनाते हैं। ये तीन तरह के South indian food एक ही Batter के साथ में बनाएँगे। इसे बनाना भी बहुत आसान है। बस दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको चीज़ों की क्वांटिटी और टाइमिंग का। तो चलिए इस वीडियो में दोनों ही चीज़ें देख लेते हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी रेसिपी परफेक्ट बने।
Hello everyone, welcome back. मैं हूँ arti and I hope you all are doing very well.
तो ये तीनों चीज़ें हम एक ही Batter के साथ बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले Batter तैयार करके रख लेते हैं। यहाँ पे चाहे आप डोसा बनाएं, चाहे Idli या uttapam, तीनों की रेशो हमारी सेम ही रहती है। थ्री इस टू वन की रेशो रहती है। हमें यहाँ पे मैंने एक कटोरी दाल ली है। दाल ये धुली माँ की दाल है और जितनी आपने दाल ली है उसका तीन गुना हम यहाँ पे चावल लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी दाल ले रही हूँ तो तीन कटोरी मैंने चावल लिए हैं और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे साबुत मेथी का। तो चावल यहाँ पे हम कोई भी ले लेंगे, चाहे आप टुकड़े वाले लीजिए या होल लीजिए, किसी भी तरह का चावल आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक बोल में डाल करके अच्छे से वॉश कर लेंगे। एक चम्मच मेथी हम इसमें ज़रूर ऐड करेंगे क्योंकि ये फर्मेंटेशन में काफ़ी हेल्प करती है। तो बस इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे से वॉश कर लेंगे साफ़ पानी के साथ में। वॉश करना पहले ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बाद में जब हम इसको सोक करेंगे और सोक करने के बाद हम इसमें पानी जो ऐड करेंगे वो पानी हम आगे रेसिपी में भी यूज़ करेंगे, इसलिए इसको अच्छे से वॉश करके ही डालें। भिगोने के लिए आपने इतना पानी रखना है कि जितना नीचे चावल दाल है उससे थोड़ा सा दो, एक या दो इंच पानी जो है ऊपर एक्स्ट्रा रहे। कोई फिक्स है हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है पानी डालने का, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इतना ज़रूर ऐड करें कि जो चावल दाल है फूलने के बाद भी ऐसा ना हो कि ऊपर से ड्राई ही रह जाएँ। अब हम इसे ओवरनाइट या पूरे सात आठ घंटे के लिए सोक करने के लिए रख देते हैं। जैसे हम नॉर्मल चने भिगोते हैं ना, वैसे ही भिगोना है इनको। तो अभी मैंने इनको ओवरनाइट रखा था, तो आप देख सकते हैं अच्छे से ये भीगोए हैं। भीगने के बाद हमारे जो दाल और चावल, मेथी, तीनों ही चीज़ें बहुत सॉफ्ट हो जाती हैं। अब इसको हम ग्राइंड करने वाले हैं, तो सॉफ्ट होने की वजह से बहुत अच्छे से ये ग्राइंड हो जाता है। भिगोते हुए ध्यान रखना है कि इसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखनी है क्योंकि हमें इसे रनी पेस्ट नहीं बनाना है। तो आपने सिर्फ इसमें से दाल दाल चावल निकालने हैं, पानी नहीं डालना है। और अगर पानी की ज़रूरत आपको बीच में पड़ती है तो इसका जो पानी हमने भिगोने के लिए यूज़ किया था वही पानी हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे। तो बस इसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो अभी तीनों चीज़ों का हमारा बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। कोशिश करें थोड़ा-थोड़ा ही ग्राइंड करें, एक ही साथ सारा Batter मत डालें, उससे जो है बीच में चावल थोड़े से ऐसे ही रह जाते हैं, अच्छे से पिस नहीं पाते हैं। तो सारी दोनों ही चीज़ें अच्छे से पिसनी चाहिए। इसमें एक हल्का सा दरदरापन रहता है इस पेस्ट में, जैसे हम नॉर्मल आटे या मैदा का या बेसन का घोल बनाते हैं ना, उस उतना ही स्मूथ नहीं होता है ये, हल्का सा इसमें दरदरापन होता है। जब आप अपने हाथों में लेकर के इसको ऐसे रगड़ के देखते हैं ना तो हल्का हल्का दरदरापन रहेगा, लेकिन वो हल्का हल्का सा होना चाहिए। ज़्यादा दरदरापन है तो आप इसको दोबारा से ग्राइंड कर लीजिए। बाकी बचे हुए दाल चावल का भी मैंने पेस्ट बना लिया है। अब इस पेस्ट को हमें ढक्कन लगा करके किसी गर्म जगह पे रख देना है। मैं नॉर्मली अवन के अंदर रख देती हूँ बिना अवन ऑन किए।
तो मैंने इसको ओवरनाइट रखा था तो अभी आप देख सकते हैं बहुत अच्छा सा फ्लफ़ी Batter बन के तैयार हो गया है। नॉर्मल जितना पहले Batter होता है ना, उसके बाद ये एक से डेढ़ इंच जो है और ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाता है और ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका Batter जो है कितना अच्छे से फर्मेंट हुआ है। आप चाहे तो फर्मेंटेशन से पहले इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं ऐड किया था क्योंकि मैं गर्मियों में बना रही थी और रात को मैंने बना के रखा था तो मॉर्निंग तक ये बहुत अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। लेकिन अगर आप सर्दियों में बना रहे हैं ना तो आप चाहे इसमें नमक ऐड कर सकते हैं, लेकिन गर्मियों में मत डालिएगा क्योंकि सर्दियों में मौसम ठंडा होता है तो फर्मेंटेशन प्रोसेस थोड़ी स्लो होती है तो उस स्टेज में आप नमक ऐड कर सकते हैं क्योंकि नमक जो है फर्मेंटेशन में हेल्प करता है। तो अभी हम इसमें तीन तरह की चीज़ें बनाने वाले हैं तो हम इसको तीन अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे।
अलग अलग बोल में हम इस
इसलिए ट्रांसफ़र कर रहे हैं इसको क्योंकि तीनों चीज़ों को बनाने के लिए जो Batter की कंसिस्टेंसी है ना, वो हमें अलग अलग चाहिए। कहीं पे हमें थोड़ा पतला चाहिए और किसी के लिए हमें थोड़ा गाढ़ा चाहिए तो इसलिए हम तीनों को अलग अलग डिवाइड कर लेंगे ताकि जो हम उसके हिसाब से उसकी कंसिस्टेंसी बना सकें। तो Idli के लिए मैं Batter थोड़ा ज़्यादा ले रही हूँ क्योंकि मुझे Idli बनानी है। आज घर पे मुझे सबको Idli खानी है, लेकिन मैं साथ में डोसा और uttapam अपनी रेसिपी के लिए बना रही हूँ, आपके साथ शेयर करने के लिए बना रही हूँ तो उसकी क्वांटिटी मैंने थोड़ी ली है। आप अपने हिसाब से इक्वल भी ले सकते हैं या फिर जैसे भी आप बनाना चाहें उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले डोसा बनाते हैं। तो डोसा बनाने के लिए मैंने एक बोल लिया है। इसका डोसे के लिए कंसिस्टेंसी हमें थोड़ी सी पतली चाहिए तो इसमें थोड़ा सा पानी मैं और ऐड कर रही हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इतनी होनी चाहिए कि जितने की एक नॉर्मल हम चीला बनाते हैं ना, उस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। पानी ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा हम नमक का डालेंगे इसमें। अपने स्वाद के अनुसार हल्का सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी आप कंसिस्टेंसी इसकी देख सकते हैं। हमें डोसा बनाने के लिए इतनी पतला जो है Batter चाहिए। बहुत पतला भी नहीं चाहिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं, कुछ इस तरह का होना चाहिए। अब हमारा Batter तैयार है तो इसमें मैं आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक तवा लिया है। आप डोसा तवा या फिर कोई भी नॉन स्टिक पैन ले सकते हैं। तवे का टेम्परेचर बहुत मैटर करता है, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। तो हम हल्का सा पहले इसको गर्म कर लेंगे और गर्म करने के बाद मीडियम फ्लेम पे रखते हुए हम इस पर थोड़ा सा वाटर स्प्लैश करेंगे और उसको कपड़े से बिल्कुल तवे को साफ़ कर देंगे, जिससे कि उसका एक एग्जैक्ट टेम्परेचर बन जाता है जितना कि एक डोसा बनाने के लिए चाहिए। तो बस इस तरह से बीचों बीच हम Batter को डालेंगे और अच्छे से घुमा देंगे। तो आप चाहें तो इसको थोड़ा सा क्रिस्पी बनाना चाहते हैं और तो इसके ऊपर हल्का सा आप ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मली नॉन स्टिक पे बनाती हूँ तो बिल्कुल भी ऑयल लगाना पसंद नहीं करती हूँ। आप बिल्कुल प्लान जब नॉन स्टिक में बनाते हैं तो बिना ऑयल के भी ये बन जाता है, लेकिन आप चाहें तो हल्का सा इस पर ऑयल स्प्रेड कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि अच्छे से बबल्स इसमें आने शुरू हो गए हैं और साथ ही जब ये पकना शुरू हो जाता है ना तो साइड में से खुद ही हल्का हल्का सा उठना शुरू हो सकता है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कितना अच्छे से ये निकलना शुरू हो गया है।
ये देखिए, और अब आप समझ सकते हैं कि हमारा जो डोसा है वो दूसरी साइड से अच्छे से पक गया है। अगर आपका तवा अच्छे से अच्छे बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर पे है ना तो आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है। ये अपने आप ही जो है निकल जाता है साइड में से, सिर्फ आपको रोल करना है। आप रोल कीजिए या ट्रायंगुलर शेप में, आप प्लेन बनाइए या फिर मसाला डोसा। अगर आपको मसाला डोसा की रेसिपी चाहिए तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, उसे ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो अभी आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार डोसा बनके तैयार है। इसे सर्व करेंगे साथ में हम coconut chutney और सांभर के साथ में। अगर इन दोनों की रेसिपी भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो यहाँ पे चलो अब Idli की तैयारी कर लेते हैं। Idli का जो Batter होता है वो थोड़ा गाढ़ा रहता है, तो इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे, इसको हम एज it is use करेंगे। बस इसमें मैं यहाँ पे एक चम्मच डाल रही हूँ इनो और साथ में हल्का सा नमक। अगर आप इनो भी इसमें डाल सकते हैं या फिर आप इसको बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा के साथ भी बना सकते हैं। इनो डाल रहे हैं तो यहाँ पे मेरा तकरीबन दो तीन कप के बराबर है ये Batter, तो उसमें एक चम्मच इनो काफ़ी है। अगर आप बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं वो भी एक चम्मच काफ़ी है, लेकिन अगर आप बेकिंग सोडा डाल रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी हमेशा हाफ डलती है, तो उसके लिए हम आधा चम्मच ही डालेंगे। तो Batter आप देख सकते हैं कितना अच्छा अभी से फ्लफ़ी सा बन गया है। तो Idli का Batter हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए Idli का स्टैंड भी रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं Idli स्टीमर ले रही हूँ, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी की क्वांटिटी इतनी रखनी है कि जितना कि जब हम ऊपर इसमें स्टैंड रखेंगे ना उसके साथ पानी टच ना हो। और अगर आपके पास Idli स्टीमर नहीं है तब भी नो इशू, आप नॉर्मल कढ़ाई भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो अब इस कढ़ाई को ऊपर से मैं ढक दूंगी, अच्छे से पानी गर्म होने तक हम इसको रख देंगे। तो पानी अभी हमारा काफ़ी गर्म हो गया है। अब हम इसमें Idli स्टैंड रखेंगे। अगर आपके पास Idli स्टैंड भी नहीं है तब भी नो प्रॉब्लम, आप यहाँ पे कोई भी जाली वाली जो प्लेट होती है ना, कई बार जिसमें हम सब्जियाँ धो के रखते हैं, वो वाली आप इसमें जाली रख सकते हैं। और ऊपर से जो ये Idli के मोल्ड बने हुए हैं ना, इसको आप एज अ कटोरी को ही यूज़ कर सकते हैं। आप कटोरी उस जाली के ऊपर कटोरियाँ रख दीजिए छोटी छोटी, तब भी आपकी Idli जो है बहुत अच्छी बन जाएगी। पहले हम मोल्ड को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो हमारी इडलीज़ है वो नीचे ना चिपके और आसानी से निकल सके। तो मैं एक एक कड़छी इसमें डाल रही हूँ। Batter को हल्का सा हम नीचे रखेंगे क्योंकि ये स्टीम होने के बाद थोड़ी सी फूलती है ना, तो फूलने के लिए भी हम इसके लिए थोड़ा स्पेस छोड़ के रखेंगे। तो इस तरह से सारे हम मोल्ड्स को फिल कर देंगे। तो मेरा ये स्टीमर डबल वाला है, तो मैं ऊपर से इसमें एक और ट्रे रख के इसको भी इसी तरह से फिल कर दूँगी। तो इसको बस अब हम ढक्कन लगा करके 10 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। 10 मिनट के बाद हमारी जो इडलीज़ है बहुत अच्छी सी फ्लफ़ी और स्टीम हो जाती हैं। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसमें बबल्स आ गए हैं और ये बहुत अच्छे से स्टीम भी हो गई हैं। देखने में कितनी क्यूट लग रही है ना।
कई बार थोड़ा सा एक दो मिनट कम ज़्यादा लग जाता है क्योंकि इडलीज़ की क्वांटिटी पे भी डिपेंड करता है। तो आप इस तरह से टूथपिक या फिर नाइफ़ डाल के चेक कर सकते हैं। अगर ये क्लीन आ गई है तो समझ लीजिए आपकी Idli जो है तैयार हो गई है।
तो बस एक
स्पून की हेल्प या नाइफ़ की हेल्प से हम इसको थोड़ा सा नीचे से निकाल लेंगे और बस हमारी इडलीज़ बन के तैयार है। तो इंजॉय कीजिए इनको गर्मा गर्म सांभर और coconut chutney, हरी चटनी के साथ में। इन तीनों की रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Uttapam का Batter भी गाढ़ा ही रहता है तो इसमें बस हम कुछ भी पानी नहीं यूज़ करेंगे, बस हल्का सा नमक ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें चाट मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, बट इसकी जो एक्चुअल रेसिपी होती है वो प्लेन ही होती है, बस नमक होता है इसमें। तो गाढ़ा आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा है ये। चलिए अब uttapam बना लेते हैं। Uttapam बनाने के लिए हम कोई नॉन स्टिक तवा या पैन यूज़ करेंगे और उसको हल्का सा हम ग्रीस कर लेंगे घी या ऑयल के साथ में। तो यहाँ पे बीचों बीच हम Batter को पोर कर देंगे और हल्का सा हम स्पून की हेल्प से इसको घुमा देंगे। जो uttapam का थिकनेस रहती है ना, वो थोड़ी सी मोटी होती है, जितनी कि डोसा होता है ना, डोसा तो बिल्कुल पतला होता है, लेकिन हम बनाएंगे इसको डोसे की तरह ही, लेकिन इसकी थिकनेस जो है वो हम थोड़ी मोटी रखेंगे। तो इसलिए बहुत ज़्यादा इसको स्प्रेड नहीं करना है, सिर्फ इतना स्प्रेड करेंगे कि हल्का सा जो इसमें मोटाई भी बनी रहे और इसका Batter जो है वो इक्वली थोड़ा सा गोल गोल आ जाए। तो जब हमारे uttapam में हल्के हल्के बबल्स आने शुरू हो जाएंगे तब हम इसमें वेजीज ऐड करेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजीज इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ शिमला मिर्च, टमाटो और अनियन ऐड कर रही हूँ। आप इसके अलावा कुछ और जैसे कि बीन्स या फिर हल्की सी कैबेज भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसमें ऊपर से मैं हल्का सा चाट मसाला और काली मिर्च स्प्रेड कर रही हूँ। उसके बाद हम इसमें स्पैचुला की हेल्प से इसको वेजीज को थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि ये बिल्कुल uttapam के साथ में स्टिक हो जाएं। तो एक साइड से तो हमारा uttapam पक चुका है, अब दूसरी साइड जहाँ साइड से इसमें वेजीज हैं उसको भी हम पका लेंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि ज़्यादा हमें पकाना प्लेन साइड से है, जिस तरफ वेजीज है उसको हल्का सा हमने क्रिस्प करना है, ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि वो देखने में भी अच्छा नहीं लगता है, वेजीज ना जली जली सी लगती हैं। तो बस हल्का सा हमें ऊपर से क्रिस्पीनेस देना है वेजीज को, बाकी हम इस तरफ से ही पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना ये दोनों तरफ से, बहुत ही एक साउथ इंडियन पिज़्ज़ा जैसा होता है ये। तो बस इनको आप अपनी किसी भी फेवरेट चटनी के साथ, जैसे कोकोनट या ग्रीन चटनी या टमाटो केचप के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो I hope आज की recipes आपको पसंद आई होगी। आपको इनमें से कौन सी सबसे अच्छी लगी मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा। और मेरी इस तरह की और भी recipes देखने के लिए चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके साथ डेली एक नई रेसिपी शेयर कर सकूँ। और आज की रेसिपी पसंद आई है तो please लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में।
तो आप इनमें से कौन सी रेसिपी बनाने वाले हैं मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा और बनाने के बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप मेरे इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलो मिलते हैं कल एक और नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye and take care.